bharti singh और उनके पति को कोर्ट से जमानत मिल गई है, ये बात तो आप सभी को पता ही होगा, लेकिन अब असली लड़ाई तो बाकी है bharti singh को लेकर। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या कपिल शर्मा अपने शो में bharti singh को लेते हैं, क्या उन्हें वो जगह दे पाएंगे? क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि जब कभी कोई किसी तरह के इल्ज़ाम में फंसता है तो उसे काफ़ी दिनों तक उस शो में एंट्री नहीं मिलती है, या यूं समझिए कि कई बार उससे उस शो से हाथ धोना पड़ता है। अब bharti singh को अपना करियर बचाना काफ़ी मुश्किल होगा। लोग वैसे भी बॉयकॉट बॉलीवुड की मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं और ऊपर से किसी कलाकार का ड्रग्स मामले में फंसना लोग इतना जल्दी माफ नहीं करते। शो का बहिष्कार होना शुरू हो जाएगा अगर कपिल शर्मा bharti singh को लेकर कोई फैसला नहीं देते। दूसरा, क्या कपिल शर्मा bharti singh को लेकर ड्रग्स के ऊपर कोई कॉमेडी करेंगे जिस तरह उन्होंने अर्नब के लिए उड़ाया था? वैसे भी कपिल शर्मा अक्सर ऐसे मामलों पे अपनी शैली में लोगों की टांग खींचते देखे गए हैं। वही तीसरी ओर देखा जाए तो क्या bharti singh का नाम आने के बाद क्या और भी टीवी कलाकार इस ड्रग्स एंगल की जद में आएंगे? एनसीबी जो लगातार ड्रग्स को लेकर फिल्मी सितारों से लेकर टीवी कलाकारों तक पीछे पड़ी है और लगता है एनसीबी इतनी जल्दी इन सभी को नहीं छोड़ेंगी। वैसे भी कहावत है कि घायल शेर और भी ज्यादा खतरनाक हो जाता है, ठीक उसी तरह एनसीबी अब ज्यादा जोर से ड्रग्स मामले को लेकर अपनी छानबीन तेज कर देंगी, क्योंकि जिस तरह कल रात मुंबई में गोरेगांव स्थित जो हमला किया गया एनसीबी के अधिकारियों पे जब वे रेड मारने गए थे, तो उसके बाद एक बात तो तय है, अब ड्रग्स पेडलर्स की शामत आने वाली है। तो उसके बाद एक बात तो तय है, अब ड्रग्स पेडलर्स की तो शामत आने वाली है और साथ ही उन लोगों की जो उनके फाइनेंस करते हैं या जो उनसे ड्रग्स खरीद के अपने घर में स्टॉक करते हैं।